Good morning class 5th. तो बच्चों सब्जेक्ट है आपका science, so please open your science book. इसमें हम पढ़ रहे थे chapter 13, accidents can be avoided. इसमें हमने पढ़ लिया है फर्स्ट एड पढ़ लिया है, ब्लीडिंग एंड वाउंड्स हमने पढ़ लिया है, और कैसे हम इस चीज़ को अवॉइड कर सकते हैं, क्या-क्या हमें उपाय करने चाहिए। आज हम पढ़ते हैं, आज हम पढ़ रहे हैं इसमें स्प्रेन्स एंड फ्रैक्चर्स। ठीक है, तो आप भी one zero five, one zero six page number open कर लीजिए और देखिए। When the tissues around a joint get broken, we call it a sprain. When the tissues, जो हमारे बॉडी में टिश्यूज होते हैं अराउंड अ जॉइंट, जहाँ जहाँ पे हमारी बॉडी में जोड़ होते हैं हड्डियों में, वहाँ पे क्या होते हैं, टिश्यू होते हैं। अ जॉइंट गेट ब्रोकन, और जब ये जॉइंट ब्रेक होते हैं तो we call it a sprain. तो हम उसे क्या कहते हैं, स्प्रेन कहते हैं। It causes swelling and discoloration of the skin. तो जब जॉइंट ब्रेक होते हैं तो क्या हो जाता है, स्वेलिंग आ जाती है उस पार्ट पे, और उस स्किन का पार्ट कैसा हो जाता, कलर कैसा हो जाता है, डिस्कलरेशन हो जाता है। When the bone cracks और ब्रेक्स, जब हड्डियाँ टूटती हैं, ठीक है, we call it a fracture, और हम उसे कहते हैं फ्रैक्चर। हड्डी का टूटना होता है फ्रैक्चर। और जब हमारी, अ, बॉडी की जो टिश्यूज होते हैं वो ब्रेक हो जाते हैं तो उसे हम कहते हैं स्प्रेन। स्प्रेन और फ्रैक्चर दोनों अलग बातें हैं। स्प्रेन में फ्रैक्चर नहीं होता है, जो हमारे टिश्यूज होते हैं वो ब्रेक हो जाते हैं, लेकिन जब हम बोलते हैं फ्रैक्चर, इट मीन्स कि हमारी जो हड्डी है वो टूट चुकी है, ब्रोक हो चुकी है। ठीक है, sprain and fractures are very painful, ये दोनों के दोनों ही बहुत ज़्यादा दर्दनाक होते हैं, बहुत दर्द होता है इसमें। The following step should be taken for first aid. अगर ऐसा किसी के साथ घर में हो जाए, डॉक्टर पे जाने के लिए टाइम, अ, लगता है, तो तब तक क्या करना चाहिए वो हमें बताया गया है। तो देखिए, फर्स्ट है, If bone fracture is not suspected, keep applying cold packs or ice cubes to the injured part of the victim till the swelling disappears. If bone fracture is not suspected, अगर हमें ये एहसास हो रहा है कि हमारा बोन फ्रैक्चर नहीं हुआ है, ठीक है, तो हमें क्या करना चाहिए, जिसको चोट लगी है उसके उस वाले हिस्से पर बर्फ़ की क्या करना चाहिए, आइस क्यूब को लगाना चाहिए ताकि जो स्वेलिंग है वो कम हो जाए। सेकंड है, in case of fracture do not move the patient as far as possible. अगर फ्रैक्चर के हमें लक्षण लग रहे हैं तो हमें पेशेंट को ज़्यादा हिलने डुलने के लिए नहीं बोलना चाहिए। थर्ड है, if the patient has to be moved, अगर हम पेशेंट को मूव करते हैं, tie a splint to give support to the broken bone, तो हमें उसे सपोर्ट देना चाहिए किसी चीज़ से और उसका जो ब्रोकन पार्ट है, and to prevent unnecessary movement, और अननेसेसरी मूवमेंट हमें नहीं करना चाहिए, उसे अवॉइड करना चाहिए। For splint use easily available things like sheets of newspapers, मैगजीन्स और पीसेस ऑफ कार्डबोर्ड और a pillow around the injured part. Injured part के आसपास हमें क्या करना चाहिए? शीट ऑफ न्यूज़पेपर हो, मैगजीन हो, पीसेस ऑफ कार्डबोर्ड हो और पिलो हो अराउंड द इंजर्ड पार्ट, चोट वाले हिस्से के आसपास, ठीक है। और देखिए this will prevent further dislocation. तो ये क्या मदद करता है, अगर कोई पार्ट हमारा हिल गया है, हड्डी अगर कोई ब्रेक हो गई है तो उसको डिसलोकेट करने से ये क्या करता है, बचाता है। फोर्थ है if the bones of the arm are broken, अगर हमारे आर्म की बोन ब्रोक हो गई है, use a sling made from a triangular piece of cloth. तो हमें एक जैसे, अ, किसी का हाथ टूटता है तो प्लास्टर लगता है, उसी तरीके का एक कपड़ा लेना चाहिए, ठीक है। फिफ्थ है if the bones of a leg are broken, अगर पैर की हड्डी ब्रोक हो गई है, tie the leg with splints and ask the patient to lie down. तो, अ, पैर पे भी उसी तरीके से हमें क्या करना चाहिए, कपड़ा लगाना चाहिए। टाई द लेग, हमें उस पैर को थोड़ा सा ऊंचाई पे रखना चाहिए and ask the patient to lie down, और पेशेंट को लेटने के लिए बोलना चाहिए। The injured leg should not be moved at all, जो भी इंजर्ड पार्ट है, पैर है, उसको हिलाना नहीं चाहिए। If the victim has to be moved, अगर हमें जो, अ, चोट लगा हुआ जो पेशेंट है उसको मूव करना है, he should be taken on a stretcher, तो स्ट्रेचर की मदद लेनी चाहिए, सहारे से चलाना चाहिए। सिक्स है send for the doctor immediately और take the patient to the doctor comfortably. तो हमें उसे डॉक्टर के पास ले जाना चाहिए तुरंत, हमें देर नहीं करनी चाहिए और उसका उपचार करवाना चाहिए। सेवेंथ है, लास्ट प्रोसेस है, uh, get an x-ray taken of the fractured part. और ट्रैक, uh, जो फ्रैक्चर पार्ट है उसका क्या होता है, एक्सरे लिया जाता है। अब आते हैं हम बर्न, अगर किसी के साथ कोई हादसा हो जाए जलने का तो क्या करना चाहिए। One can get burns from hot objects, fire, boiling water और मिल्क, क्रैकर्स एंड इलेक्ट्रिक पॉइंट्स। बहुत सारी चीज़ें हैं जिससे बर्न के, अ, चांसेस होते हैं। Chemicals like acid may also cause burn, जो एसिड होते हैं उससे भी जल सकता है। The burns may be minor और severe burns, burns are very painful. Burn किसी भी प्रकार का हो सकता है, छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है और बर्न बहुत ज़्यादा पेनफुल होते हैं। माइनर बर्न, अगर कोई छोटा मोटा बर्न है तो क्या करना चाहिए। In case of minor burns follow the following steps. नीचे हमें कुछ स्टेप दिए हैं, छोटा अगर कभी थोड़ा बहुत जल गया है तो क्या करना चाहिए। देखिए, अप्लाई कोल्ड वाटर और ice cubes on the burn part. जले हुए हिस्से पे आइस क्यूब लगानी चाहिए, ठंडा पानी डालना चाहिए। Cooling of the burn gives relief from pain. अ, जले हुए हिस्से पे अगर ठंडी चीज़ लगाएँ तो उससे क्या होता है, रिलीफ मिलता है, थोड़ा सुकून मिलता है। Apply an antiseptic Burnol on the burn part. Burnol सभी ने सुना है, जले पर लगाई जाती है, तो उसको अप्लाई कर सकते हैं। Apply a paste of baking soda and water for relief. जले हुए हिस्से पर पेस्ट भी लगाया जा सकता है, उससे भी क्या मिलती है, थोड़ी, अ, ठंडक मिलती है जगह पर। सीवर बर्न, अगर बहुत ज़्यादा बर्न हो गया है तो क्या करना चाहिए।
फर्स्ट है do not try to prick the blister. जो भी जला हुआ पार्ट है उसको छेड़ने का नहीं है। The broken blister becomes an open wound. जो जला हुआ हिस्सा होता है वो क्या रहता है, खुला हुआ एक घाव बन जाता है। It can get infected, और वो इन्फेक्टेड भी हो सकता है किसी भी चीज़ से। Cover the burnt area with a clean piece of cloth. एक साफ कपड़े से उसको कवर करना चाहिए। Sterile gauze to protect it from air and dust particles से उसको बचाने की कोशिश करनी चाहिए। The air contains germs which may cause infection. हवा में कुछ जर्म्स होते हैं जो क्या कर सकते हैं, इन्फेक्शन कर सकते हैं। Do not remove the burn cloth if sticking to the skin. अगर जल, अगर कपड़ा जल गया है और स्किन पर वो चिपक गया है तो उसे हटाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। If the victim is in the state of shock, अगर किसी को इलेक्ट्रिक शॉक लगा है, give him plenty of liquids to sip. तो पीने के लिए क्या देना चाहिए, पानी देना चाहिए। Dip a sterile piece of cloth in a solution of baking soda and apply it on the burn part. Baking soda का एक कपड़े में लगाकर उसको अप्लाई करना चाहिए जली हुई हिस्से पर। Take the patient to the doctor. Severe burns must be treated by doctor. अगर बर्न सीवर है, सीरियसली अगर ज़्यादा बर्न हुआ है तो डॉक्टर ही उसका इलाज कर सकते हैं, ठीक है। केमिकल बर्न्स कैसे होते हैं? The chemical burns may be treated by the following steps. इस तरह से उनको ट्रीट किया जा सकता है। Remove any clothing from the affected part. जो भी क्लोथिंग है उसको हटा देना है। Use plenty of water to wash off the chemical. Chemical को वॉश करने के लिए पानी यूज़ करना है। It reduce, it reduces the extent of injury. Injury को वो क्या कर सकता है, कम कर सकता है। Place a clean cloth over the burnt area. Burnt area में क्या करना चाहिए, क्लीन क्लोथ लगाना चाहिए। In case of severe burn take the patient to the doctor. वही बात है, अगर कुछ ज़्यादा हो गया है प्रॉब्लम तो सीधे डॉक्टर के पास ही ले जाना चाहिए, ठीक है। और अभी सिर्फ इतना ही मैं आपको करवा रही हूँ, इसमें आप एक बार इसको रिवाइज कर लीजिए, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे फायर फाइटिंग पे, ठीक है। तो अभी आप इसको रिवाइज करिए स्टार्टिंग से लेकर जहाँ तक मैंने आपको अभी पढ़ाया है।